कुंभ राशि वालों के लिए यह महीना खुद की देखभाल करने और खुद को बेहतर बनाने के बारे में है। सबसे पहले अपने जीवन के विभिन्न हिस्सों के लिए स्पष्ट लक्ष्य निर्धारित करें, जैसे कि आपका करियर, वित्त या व्यक्तिगत विकास। लक्ष्य आपको यह जानने में मदद कर सकते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं और आपका उद्देश्य क्या है। कुछ नियमों को तोड़ने और मजे करने से न डरें, यह आपके जीवन का एक महान समय है। इसके साथ ही यह समय आपके करियर में भी सफलता लेकर आएगा। इस माह बुध 1 अक्टूबर 2023 को कन्या राशि में गोचर करेंगे। यह आपके जीवन में कुछ बदलाव ला सकता है। याद रखें, आपके कार्य और आपकी सोच वास्तव में आपके जीवन को आकार दे सकते हैं। सकारात्मक रहने की कोशिश करें और चुनौतियों को सीखने और बढ़ने के अवसरों के रूप में देखें। अपने प्रियजनों के साथ समय बिताएं और खुशी के पलों का आनंद लें। जीवन कठिन हो सकता है, लेकिन सही रणनीतियों और मानसिकता के साथ आप सारे उतार-चढ़ाव को संभाल सकते हैं। 2 अक्टूबर को शुक्र सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। इस दौरान आप अपने व्यक्तिगत जीवन के विभिन्न हिस्सों से निपटेंगे, इसलिए सकारात्मक रहना और तनाव को संभालना वास्तव में महत्वपूर्ण है। आप माइंडफुलनेस तकनीक का अभ्यास करके और गहरी सांस लेने या मेडिटेशन जैसी तकनीकों का उपयोग करके ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा आराम महसूस करने के लिए उन चीज़ों को करने की कोशिश करें जिन्हें आप पसंद करते हैं। अपने आप को सकारात्मक लोगों के बीच रखें और यदि आपको कभी भी आवश्यकता हो तो समर्थन के लिए अपने प्रियजनों या चिकित्सक से बात करें। याद रखें, एक खुशहाल जीवन के लिए आपका मानसिक और भावनात्मक कल्याण बहुत महत्वपूर्ण है। मंगल 3 अक्टूबर 2023 को तुला राशि में प्रवेश करेंगे। यह आपके वित्तीय लक्ष्यों के बारे में सोचने का एक अच्छा समय है और आप यह भी समझेंगे कि अपने वित्त का प्रबंधन कैसे किया जाता है। स्मार्ट कदम उठाने से आपको एक सुरक्षित भविष्य बनाने में मदद मिलेगी। प्यार के मामलों में इस समय खुले तौर पर बातचीत करना जरूरी है। ऐसी चीजें करें जो आपके प्यार को दर्शाती हैं। ध्यान, दृढ़ संकल्प और सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ आप इस समय का उपयोग अपने व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन में बेहतर चीजों को प्राप्त करने के लिए कर सकते हैं।
सूर्य इस माह 18 अक्टूबर 2023 को तुला राशि में प्रवेश कर रहे हैं। अभी अपने व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन के बीच संतुलन बनाए रखना आवश्यक है। अपने करियर और व्यक्तिगत विकास के लिए पर्याप्त ऊर्जा समर्पित करते हुए अपने प्रियजनों के साथ क्वालिटी टाइम को प्राथमिकता दें। अपने व्यक्तिगत जीवन के विभिन्न पहलुओं को संतुलित करना चुनौतीपूर्ण हो सकता है, लेकिन यह असंभव नहीं है। सहायक और सकारात्मक व्यक्तियों के बीच रहें जो आपको आगे बढ़ाते हैं और प्रेरित करते हैं। अच्छे रिश्ते एक पूर्ण और संतुलित जीवन में योगदान करते हैं। बुध 19 अक्टूबर 2023 को तुला राशि में प्रवेश करेंगे। ब्रेक लेना और नियमित रूप से खुद को रिचार्ज करना महत्वपूर्ण है। रचनात्मक गतिविधियों में शामिल हो जो आपको खुश करती है और आपको आराम महसूस करवाती है। चाहे टहलने के लिए बाहर जाना हो, किताब पढ़ना हो या प्रकृति में समय बिताना हो, पता लगाएं कि आपके लिए सबसे अच्छा क्या है और इसे अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएं। ब्रेक लेकर आप खुद को रिचार्ज करने और नए सिरे से ऊर्जा के साथ अपने कार्यों पर लौटने का अवसर प्राप्त कर सकते हैं। राहु 30 अक्टूबर 2023 को मीन राशि में प्रवेश करेंगे। याद रखें, जीवन का प्रबंधन करना एक यात्रा की तरह होता है और रास्ते में मार्गदर्शन व समर्थन प्राप्त करना ठीक होता है। चुनौतियों को गले लगाएं, जीत का जश्न मनाएं और हर दिन को इरादे और आभार के साथ जिएं। आत्माभिव्यक्ति के तरीके खोजें, जैसे कि डायरी लिखना, व्यायाम करना या प्रियजनों से बातचीत करना। उसी दिन केतु भी कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। इस समय आपके लिए विकासशील मानसिकता अपनाना जरूरी है। आपको कड़ी मेहनत और समर्पण के माध्यम से सफल होने के लिए अपनी क्षमताओं पर विश्वास करने की आवश्यकता है। जब आप चुनौतियों का सामना करें तो उन्हें सीखने और बेहतर होने के अवसरों के रूप में देखें। गलतियों से न डरें, क्योंकि वे आपको सफलता की ओर भी ले जा सकती हैं। एक सकारात्मक मानसिकता के साथ आप बाधाओं को दूर कर सकते हैं और अपने व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। आपका जीवन एक विशेष यात्रा की तरह है, लेकिन आपको इसमें सावधानी से आगे बढ़ना होगा। अपने जीवन के विभिन्न हिस्सों जैसे कि करियर, वित्त और रिश्तों के बारे में विचार करें। लक्ष्य निर्धारित करके, खुद का ख्याल रखकर और इस महीने सकारात्मक रहकर आप एक संतोषजनक और संतुलित जीवन बना सकते हैं। अपने रास्ते में आने वाली चुनौतियों और अवसरों को अपनाएं और याद रखें कि आप जीवन को अच्छी तरह से संभालने में सक्षम हैं।
है, क्योंकि शनि पहले भाव में विराजमान है। ऐसे में जो जातक प्रेम संबंध में है, उनके रिश्ते में अशांति हो सकती है। जिन लोगों का विवाह होना बाकी है, उनके विवाह में देरी हो सकती है। जो लोग शादीशुदा है, उनके दाम्पत्य जीवन में सामंजस्य की कमी आने की आशंका है, क्योंकि तीसरे भाव में बृहस्पति स्थित है। तीसरे भाव में बृहस्पति स्थित होने के कारण प्रेमी जोड़ों के बीच संचार संबंधी समस्याएं आ सकता है। ऐसे में आपका प्रेम भाव भी कमजोर होगा। नौवें भाव में शुक्र विराजमान है, जिसके कारण आप अपने रिश्ते में ज्यादा सहज महसूस नहीं कर सकेंगे। यदि आप इस महीने विवाह करने की योजना बना रहे हैं तो आपको सलाह दी जाती है कि फिलहाल के लिए अपनी इस योजना को टाल दे, क्योंकि समय अनुकूल नहीं है। जो जातक विवाहित हैं, उन्हें अपने जीवनसाथी के साथ संबंध में बहस या नोकझोंक जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। पारिवारिक पारिवारिक जीवन की बात करें तो कुंभ राशि के जातकों के लिए यह महीना चुनौतीपूर्ण रहने की आशंका अधिक है, क्योंकि स्वराशि में शनि की स्थिति परिवारजनों के बीच प्रेम भाव कम कर सकती है। तीसरे भाव में बृहस्पति की स्थित होने के कारण आपके परिवार में कुछ गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं। ऐसे में सदस्यों के बीच संचार और सामंजस्य में कमी आने की संभावना बनेगी और अहंकार की भावना पैदा हो सकती है। आपको सलाह दी जाती है कि सुख समृद्धि बनाए रखने के लिए समस्याओं को हल करने की कोशिश करें, अन्यथा वाद-विवाद हो सकता है। वहीं शुक्र आपके नौवें भाव में चौथे भाव के स्वामी के रूप में स्थित होगा, जिसके प्रभावस्वरूप परिवारजनों के बीच टकराव की स्थिति बन सकती है और आपसी सामंजस्य बिगड़ सकता है। उपाय: प्रत्येक शनिवार को शनि चालीसा का पाठ करें। प्रतिदिन 108 बार नमो नारायणाय का जाप करें। मंगलवार के दिन लाल रंग के फूलों से हनुमान जी की पूजा करें। यह राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है।